Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों आज की वीडियो कुछ अलग होने वाली है, कुछ खास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में TCS की तरफ से जो Jobs का एक मेल आ रहा है उससे रिलेटेड हम जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी डाउट्स हैं उनको क्लियर करेंगे। इसी के साथ देखेंगे कि एक्चुअली में ये मेल किन candidates को आ रहा है। इसी के साथ साथ क्या tcs ion की तरफ से ये जॉब Opportunity वाला मेल है। इसी के साथ अगर आपने nqt अक्टूबर 2020 में दी थी और अभी तक आपको कुछ भी नहीं आया है, मींस यहाँ पे अगर आपका जो है वो स्कोर भी अच्छा था और उसके बाद आपका जो है इंटरव्यू भी नहीं शेड्यूल हो पाया, आप इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए या इंटरव्यू के लिए आपको कॉल ही नहीं आया है, तो tcs ion की तरफ से दोस्तों एक मेल आ रहा है। आज की इस वीडियो में पूरा इस मेल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि ये एक्चुअली में मेल किन candidates को आ रहा है। इसी के साथ साथ ये मेल में tcs ion की तरफ से tcs ion क्या बताना चाहते हैं, क्या ये जॉब Opportunity वाला मेल है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, हमने हमारे चैनल पे इंटर्नशिप्स की सीरीज स्टार्ट की है काफी सारी ब्रांचेस के लिए और काफी सारी बैचेस के लिए। जैसा आप देख सकते हैं, कल ही मैंने रात को एक वीडियो पोस्ट करी थी 2021, 2022, 2023 बैच के लिए। चार नई इंटर्नशिप बताई थी बड़ी-बड़ी एमएनसी से, इनमें आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। आगे आने वाली वीडियोस में मैं इंटर्नशिप्स की वीडियो आप सभी को बताता रहूंगा। आज की इस वीडियो का हमारा मेन मोटिव यही है कि tcs nqt, tcs ion jobs की तरफ से जो मेल आ रहा है उसके बारे में बात करेंगे हम। इसी के साथ साथ हम देखेंगे क्या Jobs है tcs ion पे और उन्हें में हमें कैसे अप्लाई करना है। इस मेल के बारे में जानेंगे, ये मेल क्या है, किन candidates को ये मेल आ रहा है। थर्ड पॉइंट ये है क्या ये जॉब Opportunity है tcs ion या TCS टीम की तरफ से। आप अगर टॉप परफॉर्मर रहे हैं tcs nqt में तो आपको ये मेल आ रहा है, as a normal candidate mail आ रहा है। और यहाँ पे 70 टॉप Corporates की जॉब है। जी हाँ दोस्तों, 70 टॉप Corporates की यहाँ पे जॉब अवेलेबल है। आपको अपनी profile update करना है और आप जॉब देख सकते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और अब हम देख लेते हैं कि यहाँ पे मेल में उन्होंने क्या बताया। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरे ब्रदर को आज से 7 डेज पहले मेल आया था फरवरी 20 को, तो इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई थी यहाँ पे दोस्तों, क्योंकि मैंने इसके बारे में स्टडी करी, रिसर्च करा कि एक्चुअली में ये मेल क्या है, इसके बारे में पढ़ा, क्योंकि मैं ऐसे ही कोई वीडियो नहीं बना सकता। आप सभी को मुझे एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, तो उसके लिए मुझे स्टडी करना था, तो मैंने उसे ध्यान से पढ़ा, तब मुझे जाके लगा कि आज नहीं मुझे वीडियो बनाना चाहिए इस मेल टॉपिक पे। तो अब देख लेते हैं कि इस मेल में क्या है। उन्होंने लिखा है कि dear Piyush Bagora, congratulation on being one of the top performer in the TCS national qualifier test held in October 2020। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे ब्रदर ने, पीयूष बागोरा ने जो TCS national qualified test है जो कि 2020 में हुआ था, उनको उसको दिया था और उनका जो स्कोर था वो भी अच्छा था, मींस करीबन बारह सौ बाईस ऐसे कुछ मार्क्स थे उनके 1222 1800 में से। तो इस टाइप से दोस्तों काफी सारे जो सेक्शंस थे न्यूमेरिकल, वर्बल और रीजनिंग एबिलिटी, उसमें उनके जो है वो परसेंटेज बहुत अच्छे थे। तो हो सकता है यहाँ पे one of the being top performer रहे वो tcs nqt में, पर उनको इंटरव्यू के लिए कोई मेल नहीं आया था दोस्तों tcs की तरफ से। यहाँ पे दोस्तों उन्होंने बताया कि TCS national qualified test is your gateway to thousand of top jobs in multiple corporates. To help you increase your chances of getting dream job, we have associated with more than 70 top corporates to post their job vacancy on the tcs ion job listing platform. दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक चीज बताना चाहता हूँ कि tcs की तरफ से यहाँ पे जो जॉब पोस्ट हो रही है तो 70 टॉप कॉर्पोरेट्स, तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताऊं तो यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कि 70 टॉप कॉर्पोरेट्स पोस्ट करेंगे उनकी job vacancy tcs ion job listing platform पे। अब यहाँ पे लिखा है कि in order to apply for this job vacancy you need to update your profile and apply for the jobs on the tcs ion job listing platform. इस पूरी प्रोसीजर को आप 5 स्टेप्स में फॉलो कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही बड़ा अपडेट है कि यहाँ पे आप अपनी profile को अपडेट कीजिए और tcs ion job listing platform पे जितनी भी jobs है उनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको इंटरव्यू की तरफ से में इंटरव्यू का मेल नहीं आया है tcs की तरफ से, लेकिन आपका स्कोर बहुत ही अच्छा है, तो आपको ये मेल जरूर आया होगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे ब्रदर का भी इंटरव्यू शेड्यूल नहीं हुआ था या इंटरव्यू नहीं हुआ था, तो उनकी tcs की तरफ से यहाँ पे इस टाइप का मेल आया है। तो अब इन 5 स्टेप्स को कैसे कंप्लीट करना है पूरा देख लेते हैं फटाफट से। आपको सबसे पहले लर्निंग tcs ion hub की प्लेटफॉर्म पे जाना है। यहाँ पे जिस टाइप से पूरा प्लेटफॉर्म है आपको अपनी आईडी ओपन करनी है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी माय profile या, अ, माय डैशबोर्ड में जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी लर्नर डैशबोर्ड में जाके आपको edit profile पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे click on add more section to add applicable section and enhance your digital profile. अब यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जैसे आप मेरे ब्रदर की अभी, अ, जो है profile देख सकते हैं कि अभी profile स्टैंड उन्होंने मिड लेवल बताया है, ये पूरी हाई नहीं हुई क्योंकि 62% ही कंप्लीट हुई है। तो यहाँ पे आपको अपना पूरा एड्रेस लिखना पड़ेगा, आपको इसी के साथ साथ अपनी सारी डिटेल्स देनी पड़ेगी, आपकी profile समरी कि आप क्या कर रहे हैं, फिर आपका एजुकेशन, आपकी की स्किल्स क्या है, फिर आपने आपका जो रेज्यूम है वो आपको रेज्यूम यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। इसी के साथ साथ फिर उन्होंने फोर्थ पॉइंट बताया, click on edit profile visibility, uh, from the left side of the menu and choose yes for both complete profile visibility and job visibility. अब देख लेते हैं ये सेक्शन क्या है। edit profile visibility में मैं आपको जाके बताना चाहता हूं कि आपकी पूरी profile विजिबल होना चाहिए या सिर्फ जॉब विजिबिलिटी के लिए सर्च होना चाहिए, की स्किल्स भी दिखना चाहिए, आपकी प्रोजेक्ट एकम्प्लिशमेंट भी दिखना चाहिए आपके। तो मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि यहाँ पे आपके जितने भी जो पूरे पॉइंट्स है वो आपके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे डिफाइन करने हैं कि आपको क्या-क्या जो है वो जॉब लिस्टिंग में आपको दिखाना है। मीन्स आपकी जो profile दिखेगी वो कितनी अट्रैक्टिव हो सकती है कि जिससे कि आपको जो Jobs है उनका मौका मिले। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे दोस्तों ये है कि यहाँ पे जैसे ही आप पब्लिक आइकन करेंगे सारे पैरामीटर्स के लिए तो आपकी profile विजिबल हो जाएगी ऑल द कॉर्पोरेट्स को। This will make your profile get listed in the recommend profile and as and when jobs are posted based on the selection criteria defined by the corporates. तो आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, जितनी अच्छी अपनी profile बना सकते हैं यहाँ पे, जितनी अपनी अच्छी profile के बारे में लिख सकते हैं कि मैंने ये किया है profile समरी में, इसी के साथ साथ यहाँ से ऐड मोर सेक्शन कर सकते हैं, जैसे कि work experience, project accomplishments, videos. अगर आपके कुछ प्रोजेक्ट और एक्सपीरियंस के वीडियोस है तो वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अप्लाई मीन्स यहाँ पे पूरा ऐड कर सकते हैं। आपकी जितनी अच्छी profile रहेगी आप उसे पब्लिक करेंगे, मीन्स आप पब्लिश जैसे ही करेंगे। सबसे पहले जैसे मान लीजिए आपने सारी डिटेल्स डाल दी, nqt की समरी तो अपने आप यहाँ पे आ जाएगी, फिर पब्लिश profile करना है। Are you sure you want to publish profile, तो आप जैसे यस पे करेंगे तो ऐसा लिखा आ जाएगा कि congratulation your profile is published. तो एक चीज बताना चाहता हूँ, यहाँ पे पब्लिश्ड हो गई है, तो अब कॉर्पोरेट्स की तरफ से जब भी Jobs आएगी तो यहाँ पे आपकी profile रिकमेंड हो सकती है। पर दोस्तों एक बात बताना चाहता हूँ, जितनी अच्छी profile रहेगी उतनी अच्छी आपकी जॉब भी हो सकती है। कॉर्पोरेट्स की तरफ से जो सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगा उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप फिफ्थ पॉइंट पढ़ लेते हैं कि note that setting visibility to corporate limit access to you profile only to the corporate that you have specifically applied and we advise you not to choose this option to increase your chances of selection. अब आपको है ना यहाँ पे कॉर्पोरेट नहीं सिलेक्ट करना है, मींस आपको यहाँ पे एक चीज बता देता हूं मैं कि यहाँ पे उन्होंने क्या बताया है कि आपको ये कंप्लीट profile विजिबिलिटी रखनी है, सिर्फ किसी एक कॉर्पोरेट के लिए ही नहीं रखनी है, नहीं तो वो सिर्फ एक ही कॉर्पोरेट को दिखेगी आपकी profile, बाकी सब नहीं दिखेगी, तो जिससे कि जॉब के सिलेक्शन के चांसेस कम हो सकते हैं। अब apply by for jobs on clicking, अब अप्लाई कैसे करना है, इस लिंक पे जाना है। इस लिंक पे जैसे ही यहाँ पे जाएंगे तो अवेलेबल Jobs यहाँ पे देख सकते हैं, काफी सारी Jobs है tcs nqt के IN के प्लेटफॉर्म पे। जैसे कि आप देख लेते हैं कि जावा डेवलपर सॉफ्टवेयर इंजीनियर की है, वर्डप्रेस डेवलपर की है, डेवॉप्स इंजीनियर की है, member technical junior associate Android developer जो कि अभी अभी पोस्ट हुई है, देख सकते हैं टेन फरवरी को पोस्ट हुई है, ये ट्वेंटी थ्री फरवरी को पोस्ट हुई है, और ये तो कल ही के दिन मतलब पिछले दिन पोस्ट हुई थी, पब्लिक सेपिएंट कंपनी की तरफ से है। मल्टीपल सिटीज में यहाँ पे आपको लोकेशन मिलने वाली है, जूनियर एसोसिएट टेक्नोलॉजी। अब इस पे अप्लाई कैसे करना है ये भी बता देता हूँ। अब you are not eligible for this job यहाँ पे देख सकते हैं आप, क्योंकि यहाँ पे आप देख लेते हैं उन्होंने जॉब डिटेल्स क्या बताई है, क्योंकि फिर वो जॉब डिटेल्स बताएंगे उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे क्योंकि कुछ कंपनीज का क्राइटेरिया रहता है, तो क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग यहाँ पे उस टाइप से उन्होंने बताया है।
अब यहाँ पे बेसिक क्वालिफिकेशन दोस्तों क्या है, यहाँ पे देख लेते हैं कि प्रेफर्ड क्वालिफिकेशन बताए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 2020 ग्रेजुएट्स है, इसलिए हम यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि अभी धीरे धीरे tcs ion platform पे जो है Jobs पोस्ट हो रही है। तो आपको यहाँ पे अपनी Jobs के अकॉर्डिंग यहाँ पे करना है। जैसे कि मैं आपको एक और जॉब ले लेता हूँ, जैसे कि ये पीएचपी पे कर लेते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ये PHP developer software engineer multiple position पे हम जैसे ही अप्लाई करेंगे तो जॉब लोकेशन उन्होंने यहाँ पे बहुत सारी जॉब लोकेशन बताई है कि मुंबई है और नोएडा है। तो जैसे मैं मुंबई सिलेक्ट कर लेता हूँ और यूज रेज्यूम फॉर profile और इसे सेव कर देता हूँ। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इस जॉब के लिए अप्लाई कर दिया है सक्सेसफुली। कम्युनिकेशन हो जाएगा मुझे मेल के थ्रू कि यहाँ पे बता दिया जाएगा कि मुझे इस जॉब के लिए आगे क्या इंटरव्यू देना है या उनकी क्या प्रोसेस है। बाकी जॉब के लिए मैंने अप्लाई कर दिया है। तो इस टाइप से दोस्तों यहाँ पे आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है। उन्होंने बताया wishing you all the best to find your dream job soon, regards TCS ion job listing team. तो दोस्तों इस टाइप से आज की वीडियो थी जिसमें मैंने आपको TCS की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अपडेट मेल आ रहा है उसके बारे में बताया, आपको कुछ पॉइंट्स के बारे में बताया जो कि आप सभी को जानना बहुत ही जरूरी थे। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए daily job update freshers video के लिए। इसी के साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, सारे जॉब अपडेट्स को वहां पे एक ही जगह आपको पूरे मिल जाएंगे सारे अपडेट्स। इसी के साथ साथ काफ़ी सारी प्लेलिस्ट है चैनल पे, उन्हें भी आप विजिट कर सकते हैं, उन्हें भी आप रेफर कर सकते हैं। काफ़ी सारे जॉब अपडेट है। कुछ भी डाउट आ रहा है मुझसे comment section में पूछ सकते हैं। हैप्पी लर्निंग। और आपको इसमें कोई भी डाउट आ रहा है जॉब लिस्टिंग प्लेटफॉर्म में या आपको जॉब विजिबिलिटी में, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मुझे डीएम भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.